जब आप किसी इन्वेस्टर को फंडिंग के लिए पिच करने जाएं तो जब इन्वेस्टर आपसे ये कहे कि क्या आप अपनी पूरी इक्विटी डाइल्यूट करके कंपनी से आउट होने के लिए तैयार हैं, तो आपका जवाब नेक्स्ट लेवल फंडिंग लेने से पहले ही उनका जो सर्वाइवल अमाउंट है वो खत्म हो जाता है, जिसकी वजह से बिजनेस डूबने की कगार पर आ जाता है। Ten percent is a good dilution of equity, twenty percent ठीक ठीक है, लेकिन अगर तो आपको seed funding क्यों चाहिए और seed funding क्या होती है पहले ये समझना जरूरी है। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। और आप लोग जानते हैं कि हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम हैं। लेकिन ये बिजनेस जब मैंने शुरू किया था ना, बहुत स्मॉल स्केल से शुरू किया था। आज मैं वही एक्सपीरियंस के आधार पर आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके मन में बिजनेस का कोई भी आइडिया है जिसको आप अपनी लाइफ में एक बड़े बिजनेस के रूप में देखना चाहते हैं, तो आपको ज़रूरत होगी फंडिंग की। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं कि किसी भी बिजनेस की स्थापना के लिए ना seed funding क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं है कि फंडिंग के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स क्या होते हैं। कुछ लोग सोचते हैं बस पैसा मिल जाए उसी को फंडिंग कहते हैं। तो seed funding क्या होता है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। Seed funding का मतलब होता है कि जब आपके मन में बिजनेस का कोई आइडिया है, कोई प्लान है, या कोई पीपीटी है, कोई प्रेजेंटेशन है, कोई आपका प्रोटोटाइप बना हुआ है, अब आप उस बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाना चाहते हैं। सीड ठीक उस तरह से होता है जैसे एक बीज होता है। एक बीज को धरती में बोने के बाद उसको पानी चाहिए, उसको सूरज की रोशनी चाहिए, उसको सारे वो चीज़ें चाहिए जिससे वो वृक्ष के रूप में बन सके, एक पौधा बन सके और बाद में वृक्ष बन सके। उसी को हम seed funding कहते हैं। अब seed funding का मतलब क्या है, आपने बिजनेस का प्लान तो बना लिया, आपके पास सारा प्रोटोटाइप भी बना हुआ है, कई लोग सैंपल भी बना लेते हैं छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट करके, लेकिन अब ज़रूरत है उस बिजनेस को रियल बिजनेस में एस्टैब्लिश करने की। तो आपको seed funding क्यों चाहिए और seed funding क्या होती है पहले ये समझना जरूरी है। Seed funding का मतलब है कि एक ऐसी फंडिंग जिससे आप अपने बिजनेस की स्थापना करेंगे, जिसमें आप सारे इक्विपमेंट, मशीनरीज, टूल्स, सेटअप सब कुछ खरीदेंगे। उसके बाद एक ऑफिस लेंगे या फैक्ट्री लेंगे या गोडाउन लेंगे जहां पर भी आपको काम करना है। स्टाफ को हायर करेंगे, स्टाफ को मंथली सैलरी पे करेंगे, रेगुलर ऑपरेटिंग कॉस्ट को रन करते रहेंगे और करते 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 बिजनेस में जब आपका प्रोडक्ट या सर्विस बन के तैयार हो जाएगी तब आप वो प्रोडक्ट या सर्विस पब्लिक को ऑफर करेंगे। और जब पब्लिक को ऑफर करेंगे तब वहां से सेल्स शुरू होगी। मतलब बिजनेस को एक आइडिया से लेकर सेल तक ले जाने के लिए हम जो प्लानिंग करते हैं उसके लिए जो फंड हमें चाहिए उसे हम seed funding कहते हैं। Seed funding की पूरी प्लानिंग करने के बाद अगला जो प्रश्न आपके मन में होना चाहिए ना, वो ये होना चाहिए कि मनी मुझे कब रेज करनी है और कब रेज करने के साथ साथ मुझे कितनी मनी रेज करनी है। जब आपका बिजनेस का प्लान ना फुल प्रूफ बन जाए, मतलब उससे संबंधित आपने एक एक चीज को स्टडी कर लिया, आपके वेंडर कहाँ पर हैं, आपके सप्लायर कहाँ पर हैं, कहाँ से रॉ मटेरियल आएगा और मशीनरी कौन सी चाहिए, टूल इक्विपमेंट कौन से चाहिए, फैक्ट्री सेटअप कैसे बनेगा, रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, स्टाफ, सबका खर्चा जोड़ के आपने एक कैलकुलेशन बना ली कि लगभग इस बिजनेस को सेल्स तक ले जाने के लिए मुझे इतना पैसा चाहिए। अब देखो माइंड में सारी एक फिगर आ गई कि भाई मेरे बिजनेस को एस्टेब्लिश करने से लेके सक्सेसफुल रनिंग करने तक में इतना इन्वेस्टमेंट आने वाला है।
तो अब जरूरत होती है कि हमें कितनी फंडिंग लेनी चाहिए। आपको पता है कि जो investors होते हैं उनको शार्क्स कहते हैं। आपने प्रोग्राम देखा होगा शार्क टैंक इंडिया। अब शार्क्स का मतलब क्या होता है? एक वेल मछली, एक ऐसी बड़ी मछली जो सारी छोटी मछलियों को खा जाती है। ठीक उस तरह से इन्वेस्टर भी इसी प्लानिंग में रहता है कि भाई कैसे भी अगर कोई startup बढ़िया है, किसी का प्लान बढ़िया है, किसी का बिजनेस प्रपोजल बढ़िया है, या कोई बंदा बढ़िया है जो अच्छा पैसा कमा सकता है, तो एक बार फंडिंग देने के बाद उसकी ग्रोथ को अपनी ग्रोथ में शामिल करने के लिए ना वो हमेशा कोशिश करता है शार्क की तरह कि एक बड़ी मछली के रूप में छोटी मछली को खा जाऊं, ताकि जैसे ही वो मछली प्रॉफिट देना शुरू करे ना तो उसका मैक्सिमम पार्ट मेरे पास हो। तो एक बात ध्यान रखिएगा, जब भी आप मनी रेज करने जाएं तो तीन बातों को याद रखना बहुत जरूरी है। नंबर वन, आपका बिजनेस तब सक्सेसफुल माना जाएगा जब आप प्रॉफिटेबिलिटी को रीच कर जाएं। मतलब आपने इतना इन्वेस्टमेंट जो लेना है ना, उस इन्वेस्टमेंट को जब तक सर्वाइवल में लगाना है जब तक आप प्रॉफिटेबिलिटी पर ना आ जाएं। मतलब अगर आपका बिजनेस एक बार प्रॉफिटेबिलिटी पर आ गया तो नेक्स्ट लेवल फंडिंग लेने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि कई बार लोग सर्वाइवल के लिए फंडिंग ले लेते हैं, नेक्स्ट लेवल फंडिंग लेने से पहले ही उनका जो सर्वाइवल अमाउंट है वो खत्म हो जाता है, जिसकी वजह से बिजनेस डूबने की कगार पर आ जाता है। उदाहरण के रूप में भी बताऊंगा मैं आपको। तीसरी जो इंपॉर्टेंट बात है वो है डाइल्यूशन ऑफ इक्विटी। कई बार क्या होता है, एक startup को ना एक एग्रेसिवनेस होती है कि यार बस पैसा मिल रहा है ना, कैसे भी मैं पैसा ले लूं। ध्यान रखिएगा, अगर आप अपने बिजनेस में टेन परसेंट इक्विटी डाइल्यूट करते हैं तो ये बहुत अच्छा परसेंटेज है। बीस परसेंट को ऑन एन एवरेज गुड माना जाता है। लेकिन अगर आप पच्चीस परसेंट या उससे अधिक की इक्विटी डाइल्यूट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप अपनी कंपनी को दूसरे व्यक्तियों के हाथों में सौंपने की तैयारी कर रहे हैं। फाइन, यहां बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपकी इक्विटी डाइल्यूशन जो है ना वो किसी भी कंडीशन में first level of fund raising में पच्चीस परसेंट से ऊपर नहीं होनी चाहिए, ताकि हंड्रेड परसेंट कंपनी पे कंट्रोल और मैनेजमेंट का राइट आपका हो। जैसे ही आप पच्चीस परसेंट से ऊपर इक्विटी किसी को देते हैं ना, तो वहां पर कंट्रोल एंड मैनेजमेंट भी दूसरे व्यक्ति इन्वॉल्व हो जाते हैं। इसीलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ten percent is a good dilution of equity, twenty percent ठीक ठीक है, लेकिन अगर पच्चीस परसेंट से ऊपर आप करते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने बिजनेस को लॉन्ग टर्म में रिस्क पर ले जाने वाले हैं, क्योंकि पूरा का पूरा डाइवर्जन आपका जल्दी हो जाएगा। पच्चीस परसेंट इक्विटी चलेगी फर्स्ट राउंड राउंड में ही, तो बाकी इक्विटी भी आपको डाइल्यूट करनी पड़ेगी सेकंड और थर्ड राउंड में, तो आपका बचेगा क्या? आपने पूरी मेहनत से बिजनेस को तैयार किया, बनाकर सक्सेसफुली रन किया, उसको एक्सपेंशन की ओर लेके गए और बाद में आपके हाथ में कुछ नहीं बचा। यही बहुत सारे startup के साथ होता है, क्योंकि इन्वेस्टर बड़ा स्मार्ट है, इसीलिए उसको शार्क कहते हैं। आइए इस बात को मैं एक एग्जांपल के रूप में समझाता हूं। मान लीजिए आपने पूरे बिजनेस की प्लानिंग बनाई कि भाई मुझे बिजनेस को रन करने से लेकर प्रॉफिटेबिलिटी तक ले जाने के लिए, मार्केटिंग सब कुछ करने के लिए ना पचास लाख रुपए की रिक्वायरमेंट है और मैं दस परसेंट इक्विटी देना चाहता हूं। और दस परसेंट इक्विटी में पचास लाख का मतलब क्या हो गया कि पांच करोड़ की वैल्यूएशन आपके बिजनेस की हो गई। बीस लाख रुपए आपने यूज कर लिया आपके फैक्ट्री सेटअप पर, इंफ्रास्ट्रक्चर पर, इक्विपमेंट्स पर, tools, machinery, technology, staff hiring, team, salary और पूरे पूरे साल का पूरा प्लान आपने बना लिया।
दस लाख रुपए आपने यूज कर लिए मार्केटिंग में। अब मार्केटिंग में यूज करने के बाद आपको लीड जनरेट होना शुरू हो गया, लीड का फॉलोअप चल रहा है, लेकिन कई बार कई बिजनेसेस में देखा गया है कि इंस्टेंट सेल नहीं होती है। तो धीरे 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 आपने और ज़्यादा जो पूरे साल का ऑपरेटिंग कॉस्ट है उसको बियर करने के लिए मान लीजिए 18 से 20 लाख रुपए और आपके लग गए। तो यहाँ पर आपने इक्विटी कितनी ली, 50 लाख रुपए, लेकिन आपका ओवरहेड कितना हो गया, अट्ठावन से 60 लाख रुपए। 10% डेफिसिट आप हो गए, मतलब आपके पास 10% कैपिटल कम पड़ गई। ऐसे में अगर सेकंड लेवल ऑफ फंडिंग आपको नहीं मिली तो आपका बिजनेस अपने अच्छे सर्वाइवल से प्रॉफिटेबिलिटी पर जाने से पहले ही डूब जाएगा। इसलिए ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इक्विटी डाइल्यूट करें वो 25% से कम होनी चाहिए, और जब फंड रेज करें उसमें आपके पास लास्ट सर्वाइवल तक की लिक्विडिटी के साथ साथ कुछ वर्किंग कैपिटल भी बच जाए। कई बार ऐसा देखा गया है कि किसी startup ने एक फंडिंग को रेज किया और रेज करने के बाद जब सेकंड लेवल ऑफ फंडिंग पर वो जा रहा था उससे पहले ही उसकी लिक्विडिटी खत्म हो गई। नेक्स्ट फंडिंग आने में अगर छः महीने का समय लगा और उसके पास सर्वाइवल नहीं है तो अच्छा बिजनेस प्लान होने के बाद भी वो बंद होने की कगार पर पहुंच जाता है। ऐसे में जो नया इन्वेस्टर आपके पास आएगा ना, वो भी ये समझ जाएगा कि इनके पास शॉर्ट ऑफ फंडिंग है, तो वो ज़्यादा इक्विटी डिमांड करेगा और कम फंडिंग आपको देगा। लेकिन रिजर्व अगर आपके पास है तो ऐसी कंडीशन में आपको पॉसिबिलिटी ऑफ फंडिंग बेहतर मिल सकती है। तो ये तो बात रही seed funding के लिए प्लानिंग कैसे करनी है, है ना, कैसे आपको कैलकुलेशन करनी है, अमाउंट कितना चाहिए, कितनी इक्विटी डाइल्यूट करनी है, कैसे उसको मैनेज करना है और कैसे रिजर्व कैपिटल आपके पास रखनी है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सारी बात को समझने के बाद पिच डेक आपको कैसे कंप्लीट करना है। तो पिच डेक का मतलब क्या है कि जब आप किसी इन्वेस्टर को फंडिंग के लिए पिच करने जाएं तो आप क्या प्रेजेंटेशन उसको देने वाले हैं, क्या इंफॉर्मेशन शेयर करने वाले हैं, जिसकी वजह से आपके केवल सीड प्लान पर, मतलब केवल एक बीज पर, वो व्यक्ति वृक्ष होने के बराबर तक के हिसाब को लगाकर आपको पैसा देने के लिए तैयार हो जाए। तो सबसे पहला आपका कंपनी का लोगो, आपकी कंपनी की टैगलाइन, आपकी कंपनी का विजन, आप कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है मार्केट की इसको सॉल्व करने जा रहे हैं, उस प्रॉब्लम का राइट सॉल्यूशन क्या है और क्या आपका कोई दूसरा कॉम्पिटिटर भी उस तरह का सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहा है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपका मार्केट साइज कितना बड़ा होगा, जितना बड़ा मार्केट साइज होगा उतना ज़्यादा पॉसिबिलिटी ऑफ फंडिंग आपको मिलने की संभावनाएं अधिक होंगी। दूसरा, अभी आपने जो अपना पूरा रिसर्च एनालिसिस किया है उसके हिसाब से करंट ट्रैक्शन क्या होना चाहिए, मतलब आपको वर्तमान में क्या डिमांड आने की संभावना है और क्या डिमांड आ रही है अगर आपका एग्जिस्टिंग बिजनेस है। आपके बिजनेस का मॉडल क्या होगा, जैसे आप ई कॉमर्स करेंगे या आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के जरिए सेल आउट करेंगे या आप उसमें ऑफलाइन स्टोर्स बनाएंगे या फ्रेंचाइजी डीलर नेटवर्क बनाएंगे, डिस्ट्रीब्यूटर बनाएंगे, एक्सपोर्ट करेंगे, तो आपके बिजनेस का मॉडल क्या होगा। ध्यान रखिएगा, एक बिजनेस में मल्टीपल बिजनेस मॉडल तो हो सकते हैं, लेकिन कोई ना कोई एक मॉडल ही आपका फ्लैगशिप मॉडल कहलाता है, मतलब मेन उस चीज़ में कंपनी जानी जाती है। आपकी टीम कैसी होगी, उसमें डिटेलिंग क्या रहेगी टीम की, कौन सा व्यक्ति क्या काम करता है, किससे किस तरह से वो बिजनेस को आगे ले जाने में आपको हेल्प करेगा।
जब आप फंड रेज कर लेंगे तो ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या होगी, ये बताना बहुत जरूरी है कि वर्तमान में हम इस लेवल पर हैं और यदि मुझे फंडिंग मिल जाती है तो हम आने वाले तीन साल, पाँच साल, दस साल में इस बिजनेस को इस लेवल पर ले जाने वाले हैं। और जितना कॉन्फिडेंटली आप अपने बिजनेस के बारे में एक इन्वेस्टर को बताएंगे उतना ज़्यादा पॉसिबिलिटी होगी कि आपके पिच डेक प्रॉपरली एक इन्वेस्टर के सामने वैसे रिप्रेजेंट हो जैसे आप करना चाहते हैं। क्योंकि ध्यान रखिएगा, एक इन्वेस्टर कई बार केवल बिजनेस प्लान पे पैसे नहीं लगाता, फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी पे नहीं लगाता। कई बार एक इन्वेस्टर एक व्यक्ति के ऊपर, व्यक्ति विशेष के ऊपर भी पैसा लगाता है कि कुछ भी हो, मुझे इस व्यक्ति पर विश्वास है कि ये व्यक्ति इस कंपनी को नेक्स्ट लेवल ले जाएगा। अगर इन बातों को आप ध्यान रखते हैं तो बेहतर पिच डेक आप बना सकते हैं और सही तरीके से इन्वेस्टर के सामने बिजनेस को रिप्रेजेंट करके अच्छी फंडिंग ले सकते हैं। फ्रेंड्स, फंडिंग से रिलेटेड, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, बिजनेस की ग्रोथ से रिलेटेड आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है तो वो हमें आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और ध्यान रखिए, कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिनको इन्वेस्टमेंट लेते समय, फंडिंग लेते समय आपको ध्यान रखना है। नंबर वन, जब इन्वेस्टर आपसे ये कहे कि क्या आप अपनी पूरी इक्विटी डाइल्यूट करके कंपनी से आउट होने के लिए तैयार हैं, तो आपका जवाब नो होना चाहिए, क्योंकि उसको ये लगे ना कि आप केवल बिजनेस को बिजनेस बेचने के लिए बना रहे हैं। उसको ये लगना चाहिए इन्वेस्टर को कि आप इस बिजनेस को लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव करने के अलावा हाईली प्रॉफिटेबिलिटी तक ले जाने की पूरी पॉसिबिलिटी रखते हैं। साथ ही साथ आपको यह भी ध्यान रखना है कि बिजनेस को लेकर या किसी भी बात को लेकर ना डिसऑनेस्टी आपके अंदर नहीं होनी चाहिए। उसको लगना चाहिए कि व्यक्ति एक ईमानदार व्यक्ति और मेहनत से काम करने के लिए तैयार है। ठीक है। दूसरा, ओवरली एग्रेसिव आपको नहीं होना है। कई बार क्या होता है, जब हम इन्वेस्टर से फंडिंग के लिए पिच करते हैं ना, और हमें उम्मीद होती है एक अमाउंट ए मुझे मिलने वाला है और इतनी इक्विटी मैं देने वाला हूँ, लेकिन जो इन्वेस्टर है वो अमाउंट उससे आपकी एक्सपेक्टेशन से कम ऑफर करता है और इक्विटी ज़्यादा मांगता है, तो क्या होता है कि आप एग्रेसिव हो जाते हैं। ओवरली एग्रेसिव आपको नहीं होना है, आपको अपने पेशेंस को बनाए रखना है। साथ साथ अपने पूरी डील को क्लोज करने के लिए राइट फॉलो अप स्ट्रेटेजी को अपनाना है। ऐसा ना हो कि आप एकदम से इन्वेस्टर ने कहा कि ठीक है हम आपके प्रपोजल को स्टडी करते हैं, आप मुझे दस दिन बाद कॉल करो, आप उसको इरिटेट कर दें। टाइमली आपको सारी चीज़ों को मैनेज करते हुए, ह्यूमन साइकोलॉजी को समझते हुए अपने इन्वेस्टर को पिच करना है। साथ में अगर कोई भी इन्वेस्टर आपको इन्वेस्टमेंट देने से मना करता है तो उस पॉसिबिलिटी को आप प्रॉपरली एक्सेप्ट करें और ये मान के चलें कि मेरा ये बिजनेस इस इन्वेस्टर के लिए बेस्ट नहीं है। आप ये ना सोचें कि भाई मेरा तो प्रपोजल ही फेल हो गया, प्रपोजल फेल नहीं हुआ, उस व्यक्ति विशेष के लिए वो बिजनेस प्रपोजल अच्छा नहीं है, उसको नहीं लगता कि उसमें ग्रोथ हो सकती है। ध्यान रखिएगा, आस्क फॉर एनडीए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि एक startup है वो एनडीए के लिए बार बार डिमांड करता रहता है, नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट करूंगा पहले तब दूंगा। तो ऐसे केसेस में कई बार इन्वेस्टर आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार ही नहीं होता, आपके प्लान को सुनने के लिए तैयार नहीं होता, तो एनडीए के लिए बहुत ज़्यादा उसको फोर्स ना भी करें। ओवर ऑप्टिमिस्टिक होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कई बार हमें लगता है कि हमारा बिजनेस प्लान इस वैल्यूएशन पर जाना चाहिए, लेकिन इन्वेस्टर ज़्यादातर बिजनेसेस के बारे में जानता है, आइडियाज़ के बारे में जानता है, बिजनेस के फ्लो के बारे में जानता है, बिजनेस में इन्वेस्टमेंट के बारे में जानता है, ग्रोथ पॉसिबिलिटी के बारे में जानता है। तो ऐसा नहीं है कि आप कहते हो कि मेरी वैल्यूएशन के मेरे हिसाब से पचास करोड़ की वैल्यूएशन है और इन्वेस्टर कहता है नहीं इसकी वैल्यूएशन तो पाँच करोड़ होनी चाहिए, और आप ओवर एग्रेसिव होकर उसको जवाब देते हैं कि नहीं नहीं इतनी वैल्यूएशन होगी। तो यह ध्यान रखना है कि आपकी वैल्यूएशन और इन्वेस्टर की वैल्यूएशन जहां आपस में मैच करती हो वहां डील होने की संभावना होगी। ओवर वैल्यूएशन कभी भी आपको फंडिंग लाने में कोई हेल्प नहीं करती। दूसरी बात, जो भी एग्रीमेंट टर्म्स एंड कंडीशन में आपके साथ डील हुआ है, चाहे वो रिटर्न हो या वर्बल हो, उसको कभी भी ब्रेक ना करें। हमेशा इन्वेस्टर को फुल वैल्यू देते हुए, फुल मार्क्स देते हुए, फुल रिगार्ड देते हुए जब आप फंडिंग के लिए अप्रोच करेंगे तो आपका जो प्रपोजल है वो आसानी से एक्सेप्ट होने की संभावनाएं कई गुना ज़्यादा होती हैं। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट से संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखो, और बिजनेस की किसी भी तरह की कंसल्टिंग के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, चाहे वो फंडिंग से लेकर हो, बिजनेस एक्सपेंशन से लेकर हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो, फ्रेंचाइजी बिजनेस हो, डीलर डिस्ट्रीब्यूटर्स नेटवर्क डेवलप करने के बारे में हो, किसी भी चीज़ के लिए आप आसानी से मेरी टीम को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं ताकि आप सही तरीके से गाइडेंस के अंतर्गत अपने बिजनेस को ग्रो कर पाएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।